सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel के तरफ से भी नमस्कार। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। जी हाँ दीदी, ये चैनल स्वयं सहायता समूह की महिलाओं के लिए ही बनाया गया है। जी हाँ, जो हमारी बहनें निहायती गरीब हैं और साक्षर नहीं हैं, जी हाँ, अनपढ़ महिलाओं के लिए जिसे मैं कहा जा सकता है, जो दीदियाँ हमारी पढ़ी लिखी नहीं हैं और जो समूह में जुड़ी हैं, सभी दीदियों के लिए ये चैनल मैंने बनाया है। जी हाँ, गलत निर्णयों पर उठाइए आवाज़ दीदी। जी हाँ, क्योंकि मेरे पास इतने कॉल्स आते हैं जो कि काफ़ी सोचने में भी ख़राब लगता है कि जहाँ एक तरफ हमारा सरकार, जी हाँ, जहाँ एक तरफ हमारी सरकार गरीबों के उत्थान का काम कर रहा है, आगे बढ़ाने का काम कर रहा है, वहीं दूसरी तरफ कहीं ना कहीं कुछ गलत भी हो रहा है, जिसे मैं आपके सामने बता नहीं सकती हूँ, ना तो पेश कर सकती हूँ। कुछ मेरे पास काफ़ी ऐसे वीडियो आए हैं और कुछ ऐसी बातें भी आई हैं जो मैं, मैंने रिकॉर्ड कर रखा है, लेकिन मैं आपके साथ शेयर नहीं करूँगी क्योंकि कुछ पर्सनली भी होती हैं। तो कुछ आप सभी के लिए मैं ये कहना चाहूँगी Prerana tv Channel के साथ कि आपके यहाँ कोई भी समस्या हो, जी हाँ दीदी, अगर आप एक स्वयं सहायता समूह की महिला हैं, आपके समूह में अगर कोई गड़बड़ी हो रही है या कोई दिक्कतें हो रही हैं, समूह चलाने में बाध्य हो रहा है, तो हमसे बात कर सकती हैं। जी हाँ, कमेंट बॉक्स में जाके हमसे पूछ सकती है, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर देती हूँ, जैसे बाकी दीदियों को देती हूँ। सबका समूह अच्छा हो रहा है, काफ़ी मुझे खुशी भी हो रही है क्योंकि आज मुझे कम से कम पाँच कॉल ऐसे आए जो दीदियों का समूह बिगड़ तो रहा था लेकिन अब बहुत अच्छा चल रहा है। कुछ उनके भी काफ़ी ऐसी समस्याएँ थी जिनका हल उनको समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन मेरे द्वारा उनका समस्या हल हुआ, वो काफ़ी खुश थी। तो मुझे भी काफ़ी अच्छा लगा कि शायद मैं कुछ समाज के लिए अच्छा काम कर रही हूँ। मुझे आज काफ़ी खुशी हो रही है इसलिए कहने के लिए कि मेरी वजह से शायद कुछ समूह, कुछ ग्राम संगठन बहुत अच्छे से चलने भी लगे हैं। तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ क्यों ना मैं शेयर करूं कि अगर आपके समूह में, आपके ग्राम संगठन में, आपके क्लस्टर में कुछ अगर गलत निर्णय, जी हाँ, कुछ गलत निर्णय लिया जा रहा हो जो आपको समझ में ना आ रहा हो, तो उठाइए आवाज़। जी हाँ, लेकिन आवाज़ उठाने से पहले आपको सभी बातों को जानना भी ज़रूरी है दीदी। जी हाँ, क्योंकि नियम सभी के लिए एक हैं।
ये आप सभी को पहले जानकारी होनी चाहिए कि जो नियम बनाए गए हैं डे एनआरएलएम के, वो नियम सभी पे बाध्य हैं और वो सभी पे लागू होते हैं। हमें और आपको उनके अकॉर्डिंग ही चलना होगा, जो नियम बनाए गए हैं उसी नियम के अनुसार। लेकिन दीदी, जब तक आप सभी दीदियाँ हमारे वीडियो को नहीं देखेंगी, आपको नहीं पता चल पाएगा कि समूह है क्या चीज़। तो समूह के बारे में पहले आपको अच्छे से जानना होगा, इसके नियम के बारे में जानना होगा। जी हाँ दीदी, और उसके बाद आता है ग्राम संगठन, तो ग्राम संगठन के नियम के बारे में जानना होगा। आता है उसके ऊपर क्लस्टर, तो क्लस्टर के नियम के बारे में जानना होगा। और क्या है सही क्या है गलत, आप घर में रह के कुछ नहीं जान पाइएगा। इसलिए आप सभी दीदियों से हमारा अनुरोध है जो इस समय मेरे वीडियो को देख रही हैं, प्लीज़ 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे होने वाली समस्याओं से बचा जा सकता है। अगर आपके समूह में, ग्राम संगठन में कुछ गलत निर्णय लिया जा रहा है तो प्लीज़ आप लोग आवाज़ उठाए कीजिए, क्योंकि गलत नहीं होना चाहिए। कहा गया है कि एक गल, गलती सुधारने के लिए कई प्रकार की और गलतियाँ कर दी जाती हैं। जैसे एक झूठ छिपाने के लिए कई झूठ बोले जा सकते हैं, इसी प्रकार अगर कहीं एक गलती हो जाती है, उस गलती को सुधारने के लिए कई गलतियाँ और भी हो जाती हैं। तो प्लीज़ दीदी, अगर आप समूह की मेंबर हैं, ग्राम संगठन की मेंबर हैं, क्लस्टर की मेंबर हैं, सभी दीदियों से हमारा अनुरोध है, अगर हमारे वीडियो देख रही हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। और अगर ग्राम संगठन में कुछ किसी दीदियों के प्रति गलत हो रहा है तो आवाज़ उठाना सीखिए, क्योंकि समूह में जुड़ना एक ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि समूह का बैठक तो है ही। जी हाँ, हमारे जो पांच सूत्र बनाए गए हैं, साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, पांच सूत्र तो हैं ही, लेकिन हम खुद भी जानते हैं, आप भी समझिए, एक सूत्र और बनने चाहिए जो कि आवाज़ उठाने वाली। जी हाँ, क्योंकि गलत जहाँ तक कहा गया है कि गलत करते तो लोग हैं, लेकिन जो गलत सहता है वो भी गलत कहा जाता है, क्योंकि अत्याचार करने वाले से कमज़ोर अत्याचार सहने वाला होता है। तो कहीं कहीं कुछ गलतियां हुई हैं जो मेरे Prerana tv Channel के द्वारा सुधार हुआ है। मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि मुझे आज का पांच ऐसे कॉल्स आए जो गलतियां हो रही थी वो दोहराई नहीं गई। जी हाँ, कुछ मैं आपको उदाहरण के तौर पे दे दूं कि अगर आपसे कोई, जी हाँ, अगर कोई भी आपसे खाते में आए हुए पैसे को, जी हाँ, जैसे मैं एक उदाहरण पे देती हूँ, पंद्रह हज़ार आपके खाते में आए, वो क्या है, रिवॉल्विंग फंड। जी हाँ, इस बात को आपको जानना बहुत ज़रूरी है। आपके खाते में आए पंद्रह हज़ार, वो क्या है, रिवॉल्विंग फंड है, वो चक्रीय निधि है, वो आपको रिटर्न नहीं करना है। ये इस बातों का आपको सभी लोग को ज्ञान होना चाहिए। कुछ जगह पे गलतियाँ हुई, अब वो सुधर चुकी हैं Prerana tv Channel के द्वारा। अब आप सभी, आप सभी को मैं अवगत कराना चाहती हूँ, अगर आपके समूह में कोई भी दिक्कतें हो रही हैं हमें कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकती हैं। जी हाँ, गलत निर्णय पर उठाइए आप सभी लोग आवाज़। जी हाँ, कई जगह बहुत सारी गलतियाँ हो रही हैं, जहाँ एक तरफ सरकार हमारे गरीबी को दूर करने की चेष्टा कर रहा है, वहीं दूसरी तरफ कहीं ना कहीं धोखेधड़ी भी होने स्टार्ट हो गए हैं। तो मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिए, लेकिन फिर भी मुझे कहना पड़ेगा, क्योंकि गरीब महिलाएं इसमें ज़्यादा प्रभावित हो रही हैं। गरीब महिलाएं ही प्रभावित हो रही हैं। पैसा किसी का, लोन किसी का, भर कोई और रहा है, लेकिन उसके प्रति कार्रवाई भी होती है। लेकिन हमारी गरीब बहनों को जानने की आवश्यकता बहुत ज़रूरी है। जी हाँ, जब तक आप जानेंगी नहीं कि नियम क्या है तो नियम के बारे में आवाज़ उठाएंगी कैसे? आप सभी दीदियों से अनुरोध है, हमारे Prerana tv Channel को प्लीज़ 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 दीदी सब्सक्राइब करो और अपने आसपास दीदियों से भी सब्सक्राइब कराओ। समूह में जब तक आप समूह का नियम ही नहीं जानेंगी तो नियम का पालन करवाएंगी कैसे? जब तक आप ग्राम संगठन के नियम को ही नहीं जानेंगी कि क्या लेन देन है, क्या प्रक्रियाएं हैं, क्या सही है क्या गलत, पहले आपको जानना जरूरी है सही और गलत, तब तो आप फैसला करेंगी कि ये चीज़ निर्णय सही है, ये निर्णय गलत है। तो यहाँ आपका क्या है, जानकारी नहीं आप लोगों के पास। जब तक आप साक्षर नहीं होइएगा, अगर आप लिखा पढ़ी नहीं कर सकती तो कम से कम हमारी आवाज़ को सुनकर साक्षर हो जाइए। जी हाँ, सोचने समझने की क्षमताएं बढ़ जाएंगी सिर्फ हमारे वीडियो के थ्रू। तो प्लीज़ दीदी, आप सभी दीदियों से अनुरोध है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे हर वीडियो को देखिए। जी हाँ, अगर आपके समूह में बैठकें अच्छे से चल रही हैं, रजिस्टर भी आप सभी का फर्ज है कि देखिए सही से लिखा जा रहा है या नहीं, कुछ गलत तो नहीं लिखा जा रहा है, या समूह के बीच कोई ऐसा निर्णय नहीं लिया जा रहा है जो सही नहीं है। तो सभी दीदियों को आवाज़ उठाने की ज़रूरत है। एक दीदी के या दो दीदी की आवाज़ उठाने से ज़रूरत पूरी नहीं होगी, सभी दीदियों को आवाज़ उठाने की आवश्यकता है, क्योंकि समूह तभी चलेगा जब सारी महिलाएं सक्षम हो जाएंगी। ज़्यादा से ज़्यादा ऋण तभी आएगा जब सारी महिलाएं सक्रिय होंगी।
और एक दूसरे के दीदियों को समझने की शक्ति होनी चाहिए।
दूसरे दी।
जी हाँ, क्योंकि हमारी दीदियाँ गरीब हैं तो परेशानियाँ भी अधिक होती हैं गरीबों के पास, तो उनकी समस्याओं को समझना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ अपनी समस्या ना देखते हुए उनकी भी समस्याएँ समझना ज़रूरी है। तो आप सभी दीदियों से हमारा अनुरोध है, प्लीज़ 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पूरे नियमों को जानिए। जी हाँ, समूह के नियमों को जानिए, ग्राम संगठन के नियमों को जानिए। ऐसा ना हो कि आपके रहते हुए किसी महिला के साथ अन्याय हो जाए। किसी महिला के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। समूह में ऐसा दम होना चाहिए, ग्राम संगठन में ऐसा दम होना चाहिए, क्लस्टर में ऐसा दम होना चाहिए कि कभी किसी महिला के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। कुछ जगह मैंने कॉल आए दीदियाँ ये भी कह देती हैं कि उनका मैटर है, वो जाने, हमसे नहीं मतलब। तो ये चीज़ें समूह में नहीं होनी चाहिए, ग्राम संगठन में नहीं होनी चाहिए, क्लस्टर में नहीं होना चाहिए। अगर किसी क्लस्टर में या किसी ग्राम संगठन में कोई दिक्कत है तो क्लस्टर में अगर वो बात आई है तो सारी दीदियों की समस्या है कि वो समस्याएं दूर करें, ना कि उनके ग्राम संगठन की समस्याएं हमसे नहीं मतलब, उनके समूह की समस्याएं हैं हमसे नहीं मतलब। तो ग्राम संगठन की पदाधिकारियों की ये कर्तव्य बनता है, ये उत्तरदायित्व है कि अगर गांव में किसी समूह में कोई प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत है तो उसका मिलकर हल निकालें। इसीलिए ग्राम संगठन बनाए गए हैं। तो सबसे पहले दीदी आपको समझने की ज़रूरत है कि समूह क्या है, ग्राम संगठन क्या है, क्लस्टर क्या है और इनके अपने अपने अलग अलग पावर क्या हैं। जी हाँ, सबकी की सबका उत्तरदायित्व क्या है। जी हाँ, जैसे ग्राम संगठन में इसी सदस्य हैं, उनकी भी उत्तरदायित्व है। वो अपने उत्तरदायित्व को जब तक नहीं समझेंगी तो वो कैसे निभाएंगी। जी हाँ, ग्राम संगठन में जो इसी सदस्या होती हैं, जो पदाधिकारियाँ होती हैं, उनके अपने कुछ उत्तरदायित्व हैं। तो सभी दीदियों से निवेदन है, जी हाँ, हमारा विनम्र निवेदन है कि अपने उत्तरदायित्व को बखूबी निभाएं और अच्छे ढंग से निभाएं, ग्राम संगठन को अच्छे से चलाएं और सीएलएफ को अच्छे से चलाएं, समूह को अच्छे से चलाएं। अगर कोई भी समस्या है तो आप हमारे Prerana tv Channel से संपर्क कर सकती हैं, जैसे और जगह से दीदियाँ करती हैं। Galat nirnayo पर आवाज़ उठाना दीदी सीखिए, अब नहीं सीखेंगी तो कब सीखेंगी। पहले तो घर में दीदियाँ नहीं आवाज़ उठाती थी, आज उठाने लगी हैं हमारी बहनें। तो आप अब बाहर आई हैं तो कुछ अलग करिए, कुछ अलग दिखाइए समाज को। तो चलिए दीदी, आज की वीडियो में मोटिवेशन बस इतना ही आपके साथ। अगर कोई दिक्कतें हो रही हैं तो हमसे संपर्क कर सकती हैं। पहले आप नियमों को जानिए, क्या नियम सही है या गलत, तब तो आप निर्णय ले पाएंगी समूह के प्रति। जब समूह के बारे में जानेंगी कि ये निर्णय सही या गलत है, तब तो समूह पे विचार करेंगी। तो पहले आप जानकारी बटोरिए अपने पास कि समूह में क्या सही क्या गलत, क्या ग्राम संगठन में सही गलत, कौन सा फैसला सही है या कौन सा गलत।
आवाज़ उठाने की कोशिश करिए। तो चलिए दीदी, आज के वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। प्लीज़ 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 इस समय मेरे वीडियो को जो भी देख रहे हैं, हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब करिए सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हमारा जो उद्देश्य है वो गरीबी के साथ ही जुड़ा है। मैं भी बहुत गरीब हूँ, हमारी दीदियाँ भी बहुत गरीब हैं, उन गरीबों के साथ Prerana tv Channel है। जी हाँ, मेरी आवाज़ को कोई दबा नहीं सकता, रोक नहीं सकता। मैं सब में शेयर करती हूँ, लेकिन आपके कुछ पर्सनली जो होते हैं वो मैं शेयर नहीं करती हूँ, क्योंकि कुछ ब्लॉक की बातें रहती हैं ऐसी कि जो नहीं मैं सबके सामने ज़ाहिर कर सकती हूँ, लेकिन वो ठीक हो जाती हैं। आपकी समस्या।